ये एक सामान्य सोच है कि समस्या से बचने का सबसे अच्छा तरीका है, कि हम इंतजार करें और उम्मीद करें कि समस्या खुद ही ठीक हो जाएगी. लेकिन क्या यह सच है? क्या वाकई मुश्किलों का सामना करना और उनसे निपटना इतना आसान है? इस वीडियो में हम बात करेंगे कि समस्याओं के सामने खड़े होकर इंतजार करना सबसे अच्छा विकल्प नहीं है. हम आपको सिखाएंगे कि समस्याओं का सामना करना उन्हें हल करने का सही और प्रभावी तरीका है. इस वीडिो के माध्यम से हम सिखेंगे कि हमारी महनत, समरपन और सही दिशा में कदम बढ़ाने से ही समस्याएं हल हो सकती हैं तो इस वीडियो को देखें और सीखें कि समस्याओं का सामना करना और उन्हें हल करना ही सच्चा समाधान है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, बहुत समय पहले की बात है. एक राज्य का राजा बहुत चिंतित था, क्योंकि उसकी पत्नी का जन्म दिन नजदीक आ रहा था. यूं तो कहने को वह राजा था, लेकिन फिर भी उनके वैवाहिक जीवन में हजारों प्रकार की समस्याएं थी. परंतु राजा जन्म दिन पर अपनी पत्नी को एक ऐसा उपहार देना चाहता था, कि जिससे उनके जीवन में जो दुख है, वह कम से कम उस दिन के लिए दूर चला जाए. वह अपनी पत्नी को खुश करना चाहता था. किन्तु आपने देखा होगा कि यह कार्या बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि हम आज तक किसी को खुश नहीं कर पाए. हम चाहे लाख कोशिशें ही क्यों न कर लें, लेकिन हम कभी किसी को खुश नहीं कर पाते. क्योंकि यह खुशी हमारे पास नहीं है और नहीं सामने वाले अगर आपको किसी दूसरे को खुशी देनी है तो सबसे पहले आपको खुश होना होगा आपको खुश महसूस करना होगा अर्थात वह खुशी आपके पास होनी चाहिए तब ही तो आप किसी और को खुश रख सकते हैं एक दिन राजा ने सभी दर्बारियों को दर्बार में उपस्थित होने का आदेश दिया और साथ ही सभी मंत्री गण भी वहाँ पर उपस्थित थे। तभी राजा ने सभी से सुझाव मांगा कि आखिर वह किस प्रकार अपनी पत्नी को जन्म दिन पर खुश कर सकता है। पर उपस्थित किसी भी व्यक्ती का कोई सुझाव पसंद ही नहीं आया। एक दिन संझा के वक्त राजा अपने रत से कहीं जा रहा था। तभी रास्ते में उसने एक बहुत ही सुंदर मूर्ती देखी। वह मूर्ती बहुत ही सुंदर और आकरशक थी। उसे देखकर ऐसा बहुत बड़े कलाकार हो, तुम्हारी मूर्TIयों में चांद नजर आती है, ऐसा प्रतीत होता है कि तुम्हारी मूर्TIयां जीवित हैं, हम तुम्हारी इन मूर् temptation को देख कर बहुत प्रसनन है, हम चाहते हैं कि तुम्हारी सारी मूर्तयां हमारे दरबार में शामिल हो, यह सु उससे पहले तुम्हें हमारे लिए हमारी रानी की ऐसी मूर्ती बनानी होगी जिसे देख कर वह खुश हो जाए और अपने सारे दुख दर्द भूल जाए। और यदि तुम ऐसा न कर सके तो मैं तुम्हारा सर धड़ से अलग कर दूँगा। लेकिन उधर दूसरी तरफ जो मूर्तिकार अब तक बहुत प्रसन्य था, जो अपने मन से मूर्तियां बनाया करता था, जो हमेशा खुश रहता था, अब वह दुखी हो गया था, वह गहरे दुख में चला गया था, वह डर के कारण रानी की मूर्तियां बनाना शुरू करता ह परंतु जो भी मूर्ती बनाता था, उस मूर्ती को देखकर ऐसा प्रतीत होता था, मानो वह मूर्ती बहुत दुखी है, उसे किसी प्रकार का कोई दुख है। परंतु जो भी मूर्ती को दुखी है, उसे अपना भविश्य नजर आ रहा था, उसे नजर आ रहा था कि राजा उसे नजर आ रहा था, रित्यु दंड दे रहा है, उसके बाद उसके परिवार का क्या होगा, उसके परिवार को कौन संभालेगा, ये सोच सोच कर उस मूर्ती कार का मन बैठा जा रहा था, तभी उसने एक योजना बनाई, वह अपने परिवार को साथ लेकर राथ ही में गाव छोड़ कर चला जा और वह मूर्तिकार और भी घबरा गया, वह समझ नहीं पा रहा था कि क्या करें, यदि वह यहां से भागने की कोशिश करता है और पकड़ा जाता है, तो राजा उसके साथ साथ उसके परिवार को भी मृत्यु दंड दे देंगे, वह कुछ समझ नहीं पा रहा था, तभी व जमीन पर बैठ गया, और रोने लगा और अपनी पतनी से कहता है, अब से तुम्हें बच्चों का खयाल रखना होगा, मेरा और तुम्हारा साथ यहीं तक था, क्योंकि राजा ने जिस प्रकार की मूर्ति का मुझे आदेश दिया है, मैं उस प्रकार की मूर्ति नहीं बना पा रहा, जिस कारण राजा मुझे मृत्यु दंड दे देंगे, वो मेरा सर धड़ से अलग कर देंगे, और उसके बाद तो तुम्हें ही बच्चों का खयाल रखना होगा, इतना कहकर वो जोर जोर से फूट फूट कर रोने लगा, देखते ही देखते रात बीत गई, और अ हमारे जीवन में दुख और सुक तो आते ही रहते हैं, हमारे जीवन में दुख और समस्याएं तो होती ही हैं, किन्तु इन सभी दुख और समस्याओं का समाधान और निवारन भी होता है, परन्तु हम केवल दुख और समस्याओं ही देखते हैं, उन दुख और समस्याओं के तुम यहां से अपनी पत्नी और बच्चों को लेकर भाग जाना चाहते थे, किन्तु ऐसा हो नहीं सका। उस मूर्तिकार ने जब गुरु के मुख से यह बातें सुनी, तो वह उनके चरणों में जागिरा, और हाथ जोड़कर उन गुरुवर से कहता है, हे गुरुवर, आप ही बताईए मैं क्या करूँ, राजा ने मुझे मूर्ति बनाने का आदेश दिया है, किन्तु मैं चाहकर भी मूर्ति नहीं बना पा रहा, और यदि मैंने मूर्ति नहीं बनाई, तो राजा मुझे मृत्यु दंड दे देंगे, और उसके बाद मेरे परिव क्या होगा, उनका खयाल कौन रखेगा, तभी गुरुवर उस मूर्तिकार से कहते हैं, बेटा आँख बंद कर लेने से कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि दुख और समस्याएं तो वहीं की वहीं खड़ी रहती है, ध्यान देने और कर्म करने से सब कुछ बदल जाता है, यद गुरु के वहां से चले जाने के बाद, वह मूर्तिकार महल गया, जिसे देखकर राजा उस मूर्तिकार से कहता है, लगता है तुमने समय से पहले ही एक अद्भुत मूर्ति तयार कर ली है, बताओ वो मूर्ति कहा है, मैं भी उसे देखना चाहता हूँ, इस पर मूर्तिकार जवाब देते हुए कहता है महराज अभी तक मैंने मूर्ति तयार नहीं की है परंतु आपके दिये हुए समय पर मैं अवश्य ही वह अद्भुत मूर्ति तयार कर लूँगा लेकिन उससे पहले मेरा एक बार महराणी से मिलना बहुत आवश्यक है अन्यथा वह अद्भुत मूर्ति तयार नहीं हो पाएगी राजा ने उस मूर्तिकार की सारी बातें ध्यान पूर्वक सुनी और उसके बाद राजा ने मूर्तिकार को महराणी से मिलवाया मूर्तिकार महराणी से मिलने के बाद महरानी से प्रश्न करते हुए कहता है महरानी जी, किसी भी औरत के जीवन का सबसे बड़ा दुख क्या हो सकता है इस पर महरानी जवाब देते हुए उस मूर्तिकार से कहती है किसी औरत का मानव बन पाना उसका सबसे बड़ा दुख है तभी वह मूर्तिकार महारानी से एक और प्रश्न करते हुए कहता है महारानी जी, किसी ओरत के जीवन का सबसे बड़ा सुख क्या है? महारानी उस मूर्तिकार के इस प्रश्न का जवाब देते हुए कहती है किसी भी औरत के जीवन का सबसे बड़ा सुख उसके पती और उसके बच्चों का उसके पास होना है महरानी के मुख से अपने प्रशनों का जवाब जानकर मूर्तिकार बहुत प्रसन्न हुआ और उनसे आग्या लेकर वह वापस अपने घर लोट आया और अब से वह दिन रात उस मूर्ति पर काम करने लगा देखते ही देखते पूरे तीन दिन पूरे हो गए आखिरकार रानी के जन्मदिवस वाले दिन वह मूर्तिकार उस मूर्ति को लेकर राजमहल पहुँचता है लेकिन अब राजा के मन में यह बेचैनी थी कि पता नहीं उस मूर्तिकार ने आखिर कैसी मूर्ति बनाई होगी पता नहीं वह मूर्ति महारानी को पसंद आएगी भी या नहीं इस प्रकार के कई प्रश्न राजा के मन में चल रहे थे राजा के मन की बेचैनी लगातार बढ़ती ही जा रही थी लेकिन उधर दूसरी तरफ राजा को उस मूर्तिकार पर पूर्ण विश्वास भी था क्योंकि राजा ने पहले ही उस मूर्तिकार के हाथों की कला देखी हुई थी इसलिए एक तरफ उनके मन में यह भी विचार चल रहे थे कि उस मूर्तिकार ने जरूर ही अद्भुत मूर्ति बनाई होगी वो मूर्ति सफेद कपड़ों से ढखी हुई थी तब ही राजा ने उस मूर्ति की ओर इशारा करते हुए रानी से कहा यह आपका जन्म दिवस का तोहफा है इसे कुबूल करें उसके बाद रानी ने अपने हाथों से उस मूर्ति से वह कपड़ा हटाया और उस मूर्ति को देखते ही रानी की आँखों से आंसू बहने लगे और यह देखकर राजा को ऐसा प्रतीत हुआ कि मानो महरानी को यह मूर्ति पसंद नहीं है इसलिए राजा ने तुरंथ ही क्रोधित होकर अपने सिपाहियों को आदेश दिया और उस मूर्तिकार को बंदी बनवा लिया लेकिन तभी महरानी राजा से कहती है रुकिये, इस मूर्तिकार ने तो मेरा दुख और सुख एक ही मूर्ति में निकाल दिया है इस मूर्ति में मेरे पती मेरे साथ है और मेरे हाथ में मेरा बच्चा है इससे सुन्दर मूर्ति मैंने आज तक नहीं देखी यह बहुत ही लाजवाब है, अद्भुत है को अपनी गलती का एहसास हुआ राजा अपनी प्रजा और अपने सामराज्य की देख रेख में इतना व्यस्त रहता था कि वह कभी अपनी पत्नी को समय नहीं दे पाता था जिस कारण राजा की आँखों से आंसू बहने लगे और दरबार में उपस्थित सभी लोग वह मूर्ति देख कर हैरान आज तक किसी ने भी ऐसी सुन्दर और जीवित मूर्ति नहीं देखी थी जिसमें सुख और दुख एक साथ नजर आ रहे हूं उसके बाद उस राजा ने उस मूर्तिकार को करवाया और उसे ढेरों इनाम दिये और अपने राज दरबार में जगह भी दी किन्तु उस मूर्तिकार ने इनाम तो स्वीकार कर लिया परन्तु राज दरबार में उसे जगह नहीं ली और हाथ जोड कर राजा से कहता है हे महाराज मेरी आपसे विनती है कि आपका या महाराणी के है इसलिए किसी को भी बिना दोश के दंड नहीं देना चाहिए मेरी पत्नी ने मुझसे कहा था कि राजा की दोस्ती और दुश्मनी दोनों ही अच्छी नहीं है इसलिए मुझे आपके राज दरबार में कोई स्थान नहीं चाहिए इतना खुशहाल इंसान हूँ अब मुझे आज्या दीजिए इतना कहकर वह मूर्तिकार वहां से चला गया दोस्तों इसी प्रकार हमारे जीवन में भी बहुत बड़े बड़े संकट और दुख आते जाते हैं किन्तु वास्तव में तो यह दुख और संकट हमें कुछ सिखाने के लिए आते हैं किन्तु हम तो केवल उन दुख और समस्याओं को ही देखते रह जाते हैं हम उनका निवारन खोजने का तनिक भी प्रयास नहीं करते और जब हम दुख के समय क्रोध करते हैं तो हम वास्तविक्ता में अपना ही नुकसान कर लेते हैं जो व्यक्ति समझदार होते हैं वह अपने दुख और परिशानियों से यह सबक सीख ही लेते हैं कि उन्हें विशम परिस्थितियों में शान्त रहकर उन दुखों का निवारन करना चाहिए उन समस्याओं का समाधान करना चाहिए किन्तु हम में से अधिकांश लोग यह नहीं सीख पाते और वे लोग दुख और परिशानियों के समय पर क्रोधित हो ही जाते हैं वह इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि हमें दुख और समस्या के समय पर शान्त रहना चाहिए और उसका समाधान खोजने का प्रयास करना चाहिए किन्तु हम बार-बार वही गलती दोहराते रहते हैं जब भी हमारे सामने कोई विशम परिस्थिती उत्पन्न होती है तो हम बार-बार क्रोधित हो जाते हैं और क्रोध में आकर हम अपना ही नुकसान कर लेते हैं क्योंकि क्रोध में हम कभी भी कोई चीज सीख नहीं सकते क्रोध में हमारा मस्तिश्क काम करना बंद कर देता है और उसे केवल वह परिस्थिती नजर आती है वह समय नजर आता है जो उसके खिलाफ है और जो जीवन के दुखों से इन समस्याओं से कुछ सीख नहीं पाता ऐसा व्यक्ति पूर्ण रूप से एक दलडल में फंसे हुए इंसान की तरह है जो परिस्थितियों के दलडल में कुछ इस प्रकार फंस चुका है कि वह वहां से निकल नहीं सकता फिर वह चाहे कितना भी हाथ पैर क्यों न मार ले और जितना हाथ पैर मारेगा वह उतना ही उस दलडल में फंसता चला जाएगा जबकि आपको हाथ पैरना मारकर बलकि शांत रहकर अपने मस्तिश्क का प्रयोग करना चाहिए और यह सोचना चाहिए कि इस दुख, इस समस्या और इस विशम परिस्थिती का समाधान क्या हो सकता है किन्तु आप तो अपने आपको पहले से ही दलदल में डाल चुके हैं और ऐसी स्थिती में आप बाहर निकलने के बारे में न सोचकर, लगातार और हाथ पैर मारकर आप अपने आपको उस दलदल में और भी नीचे डुबाते जा रहे तो ऐसी परिस्थिती में आप भला उस समस्या, उस परिस्थिती का सामना कैसे करेंगे, वहां से बाहर कैसे निकलेंगे और वहीं पर जो व्यक्ति थोड़े भी जागरित है, जो दुख और समस्याओं का निवारण और समाधान खोजने में वास्तव में अपना समय लगाते हैं वह यह जानते हैं कि निवारण और समाधान एक हीरे की तरह है, वह हीरे की खान की तरह है, जिस प्रकार एक हीरे को ढूंड़ा जाता है, फिर उसे तराशा जाता है, जिसके बाद उस हीरे की कीमत बहुमूल्य हो जाती है. ठीक वैसे ही दुख और समस्या में समाधान और निवारण खोजने की आवश्यक्ता होती है, और वह हमें खोजने भी चाहिए, और जब आपको मिल जाते हैं, तब आपको एक ऐसी समपदा मिलती है, एक ऐसी समझ, एक ऐसा विश्वास, एक ऐसी शक्ति मिलती है, कि उसके सीखते हैं, जो वह आपको सिखाना चाहती है, और उसके बाद आप और भी मजबूत होते चले जाते हैं, आपका विश्वास और भी बड़ता चला जाता है, आप और भी शक्तिवान और बलवान होते चले जाते हैं, इसलिए महात्मा बुद्ध कहते हैं कि यदि दुख है, तो उसका निवारण भी है यदि समस्या है तो उसका समाधान भी है इसलिए केवल दुख में उल्जे मत रहिए बलकि उस दुख का निवारण कीजिए और यही आपको करना चाहिए केवल हाथ पर हाथ धरे बैठे रहने से या फिर यूही समय को व्यर्थ गवाने से आपको कभी भी उसका निवारण नहीं मिलेगा बलकि जितना आप उस दुख और समस्या से अपनी जान छुडा कर भागने की कोशिश करेंगे उतनी ही तीवरता से आपके पीछे भागेगी और जैसे जैसे समय बीटता जाएगा वह दुख और समस्या और भी विक्राल रूप ले लेगी और तब उसका सामना करना और भी मुश्किल हो जाएगा इसलिए यदि कोई दुख और समस्या अभी आपके सामने है तो उसे लड़िये, डट कर सामना कीजिए उससे सीखिए और निवारण कीजिए दोस्तों, आपने आज के इस वीडियो से क्या सीखा? वह मुझे आप कॉमेंट में बता सकते हैं इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को उस इंसान को शेयर करे जिससे यह कहानी सुनने की जरूरत है और उसी के ठीक बाद चैनल को सब्सक्राइब करे तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो में एक नए मैसेज के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखें धन्यवाद और नमो बुद्धाय